दोस्तों स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों चलिए बिहार के टॉप बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं और साथ ही अपनी तरफ से आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दे।
आज की सबसे पहली खबर, बिहार बोर्ड मैट्रिक परीक्षा में मैथ का पेपर लीक, परीक्षा से पहले वायरल प्रश्न पत्र को मोतिहारी डीएम ने सही बताया। जी हां, बिहार में मैट्रिक परीक्षा के पहले ही दिन पेपर आउट हो गया है। गुरुवार को गणित की परीक्षा थी। पेपर शुरू होने से पहले ही मैथ का पेपर मोबाइल फोनों पर वायरल होने लगा। जब पेपर शुरू हुआ तो उसका मिलान कराया गया। मिलान के बाद मोतिहारी के डीएम ने वायरल पेपर को सही बताया। सभी प्रश्न असली पेपर वाले ही मिलने पर जांच का आदेश दे दिया गया है। हालांकि बोर्ड ने पेपर आउट से इनकार किया है। बोर्ड का कहना है कि डीएम ने केवल पेपर वायरल करने वालों की जांच का आदेश दिया है। अगली बड़ी खबर, बिहार की पहली बुलेट ट्रेन सासाराम गया से निकलेगी। हाई स्पीड रेलवे ट्रैक की शुरुआती सर्वे पूरा, वाराणसी हावड़ा के बीच दौड़ेगी ट्रेन। जी हां, बिहार की पहली बुलेट ट्रेन राजधानी पटना नहीं गया सासाराम से गुजरेगी। वाराणसी हावड़ा के बीच बिहार झारखंड होकर प्रस्तावित बुलेट ट्रेन के लिए हाई स्पीड रेलवे ट्रैक बिछाने और उस पर बुलेट ट्रेन चलाने की तैयारी शुरू हो गई है। पूर्व मध्य रेल मुख्यालय में भी रेल मंत्रालय से इस संदर्भ का पत्र आ गया है। Varanasi Howrah high speed rail corridor के लिए प्रारंभिक सर्वे का काम पूरा हो चुका है। हाल ही में राज्यसभा में एक सवाल के जवाब देते हुए रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव ने देश के सात रूट पर बुलेट ट्रेन चलाने की जानकारी दी थी। इसमें वाराणसी से हावड़ा रूट भी शामिल है। पटना के साथ बक्सर, आरा, बिहार शरीफ और नवादा को जोड़ने वाली बुलेट ट्रेन का प्रस्ताव दूसरे फेज में आने की उम्मीद है। वहीं वाराणसी हावड़ा के लिए सासाराम, गया, कोडरमा, हजारीबाग, गिरिडीह, धनबाद के रास्ते हाई स्पीड रेलवे ट्रैक बिछाई जाएगी, जिस पर बुलेट ट्रेन चलेगी। अगली बड़ी खबर, अब बाईस से चार साल तक के बच्चों को लगाना होगा क्रैश हेलमेट और सेफ्टी हार्नेस, जाने नए नियम। जी हाँ, राज्य में नौ से लेकर चार साल तक के बच्चों को अब बाइक पर चढ़ते समय क्रैश हेलमेट और सेफ्टी हार्नेस लगाना होगा। हार्नेस बाइक चलाने वाले व्यक्ति के साथ भी जुड़ा होगा, जिससे बच्चे के फिसलकर बाइक से गिरने की आशंका नहीं रहेगी। साथ ही चार साल से कम उम्र के बच्चों को लेकर चलने वाले बाइक की अधिकतम गति 40 किलोमीटर प्रति घंटे होगी। पंद्रह फरवरी को केंद्र सरकार ने संशोधित केंद्रीय मोटरयान नियम उन्नीस सौ नवासी राजपत्र में अधिसूचित किया है, जिसमें इससे संबंधित प्रावधान शामिल किए गए हैं। राज्य सरकार के द्वारा इसे राज्य में लागू किए जाने की अधिसूचना जारी होने के बाद पटना में भी बाइक के लिए पीछे बैठे बच्चे जो चार साल से कम है, उनके लिए यह प्रावधान लागू हो जाएगा।
बड़ी खबर, बिहार में पशुपालन करने वाले किसानों के लिए खुशखबरी, नीतीश सरकार खरीदेगी गोबर, मीथेन बनाकर की जाएगी सप्लाई। जी हाँ, बिहार में नीतीश सरकार किसानों से गाय भैंस के गोबर खरीदेगी। इस गोबर से मीथेन गैस बनाकर गांवों में सप्लाई की जाएगी। इसके लिए प्रत्येक जिले में एक प्लांट स्थापित किया जाएगा। प्लांट में जिले के किसानों से गोबर खरीद कर लाया जाएगा। इसी गोबर से मीथेन गैस बनाकर उसे गांव में ही सप्लाई की जाएगी। इसकी तैयारी की जा रही है। प्रत्येक जिले में गैस की जिम्मेवारी एजेंसी को दी जाएगी। एजेंसी प्रत्येक जिले में प्रोसेसिंग प्लांट स्थापित करेगी। बड़ी खबर, बीपीएससी के इस एग्जाम में किताब लेकर आने की छूट, इकसठ हजार अभ्यर्थियों ने किया है आवेदन। जी हाँ, बिहार लोक सेवा आयोग की एलडीसी परीक्षा के एक पद के लिए पच्चीस सौ इकचालीस अभ्यर्थी फाइट करेंगे। आयोग के परीक्षा नियंत्रक सह संयुक्त सचिव अमरेंद्र कुमार ने बताया कि एलडीसी के 24 पद निर्धारित है। इसके लिए इकसठ हजार अभ्यर्थियों ने आवेदन किया है। इनके लिए सात जिलों में एक सौ सत्रह परीक्षा केंद्र बनाए गए हैं। परीक्षा पटना, मुजफ्फरपुर, गया, छपरा, भागलपुर, छपरा व नालंदा जिला मुख्यालय में आयोजित होगी। परीक्षा के दौरान अभ्यर्थी हर विषय के लिए एक किताब ले जा सकेगा। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि बीपीएससी निम्न वर्गीय लिपिक यानी कि एलडीसी की नियुक्ति के लिए 26 फरवरी को दोपहर 12 बजे से दो बजकर पंद्रह मिनट तक प्रारंभिक परीक्षा आयोजित होगी। इसमें अभ्यर्थियों को पुस्तक ले जाने की छूट होगी। बड़ी खबर, बिहार के पांच जिलों में बारिश, फिर बढ़ेगी ठंड। पटना मौसम विज्ञान केंद्र ने जारी किया पूर्वानुमान। जी हाँ, प्रदेश में ठंड का असर अभी बना हुआ है। कभी पूर्वी तो कभी पछुआ के कारण मौसम का मिजाज बदल रहा है। इन दिनों उत्तर की ओर से आने वाली हवा का प्रभाव प्रदेश पर बना हुआ है। इसकी गति आठ से दस किलोमीटर प्रति घंटा है। इसके प्रभाव से अगले चार दिनों तक प्रदेश में मौसम शुष्क बना रहेगा। उसके बाद 20 फरवरी को दक्षिण पूर्व भाग के भागलपुर, बांका, जमुई, मुंगेर, खगड़िया के अलग अलग स्थानों पर हल्के से मध्यम स्तर के बारिश का पूर्वानुमान है। बड़ी खबर, बिहार में बच्चों के इलाज के लिए 28 जिलों में बनेंगे अस्पताल। भोजपुर, बक्सर, सिवान और सारण भी लिस्ट में। जी हाँ, बिहार में शिशुओं के इलाज की बेहतर व्यवस्था अब सरकारी अस्पतालों में ही मिल सकेगी। इससे शिशु मृत्यु दर को कम करने की दिशा में प्रभावी मदद मिल सकेगी। प्रदेश के जिलों में बच्चों को बेहतर इलाज की सुविधा देने के लिए स्वास्थ्य विभाग जिला अस्पतालों में पीडियाट्रिक इंटेंसिव केयर यूनिट यानी कि पीकू का निर्माण कराएगा। फिलहाल 28 जिलों का चयन इस योजना के लिए किया गया है। पीकू के निर्माण पर तकरीबन अठहत्तर दशमलव छियासठ करोड़ रुपए की लागत आएगी। जिन जिलों में यह अस्पताल बनेंगे उसमें भोजपुर, बक्सर, मोतिहारी, गोपालगंज, जहानाबाद, जमुई, कैमूर, कटिहार, समस्तीपुर, सारण, सीतामढ़ी, सिवान, किशनगंज, लखीसराय, मधेपुरा, मधुबनी, नवादा, रोहतास, अररिया, औरंगाबाद, बांका और वैशाली शामिल है। इसके अलावा सुपौल, बेगूसराय, अरवल, शेखपुरा, शिवहर और मुंगेर में भी ये अस्पताल बनेंगे।
बड़ी खबर, राज्य में अब पैसे की वजह से नहीं रुकेगी गरीब बच्चे की पढ़ाई, स्नातक में नामांकन के लिए मिलेगी स्कॉलरशिप, 15 मार्च तक करे आवेदन। यह बिहार में बारहवीं की पढ़ाई कर रहे गरीब मेधावी छात्रों की पढ़ाई पैसे की कमी से नहीं रुकेगी। वे स्नातक में बीए, बीएससी, बीटेक, एमबीबीएस समेत अन्य कई कोर्सों में नामांकन ले सकते हैं। फीस में उनकी मदद यूथ ड्रीम्स फाउंडेशन करेगा। फाउंडेशन की ओर से बिहार के कक्षा बारहवीं में पढ़ रहे वैसे छात्र छात्राएं जिनकी सालाना पारिवारिक आय डेढ़ लाख से कम है, उन्हें स्कॉलरशिप दी जाएगी। संस्था की कोशिश है कि कोई भी विद्यार्थी अपनी पढ़ाई वित्तीय बाधाओं के कारण बीच में न छोड़े। संस्था के सह संस्थापक सौरभ मल्होत्रा और मनीष शर्मा ने बताया कि हमने अब तक 500 स्कूल कॉलेजों के साथ मिलकर दस हजार से ज्यादा जरूरतमंद छात्र छात्राओं को स्कॉलरशिप दिलाने में मदद की है। सौरभ ने बताया कि हम बिहार के ग्रामीण इलाकों के छात्रों तक पहुंचना चाहते हैं ताकि प्रतिभाओं को उचित मंच मिल सके। इसका नाम बीना उपेंद्र स्कॉलरशिप है। बिहार के छात्र छात्राएं इसमें 15 मार्च तक आवेदन कर सकते हैं। अगली बड़ी खबर, मुजफ्फरपुर में पंजाब के सीएम पर कोर्ट में परिवाद दायर, बिहार और यूपी के लोगों के लिए बयान पर मचा बवाल, 24 फरवरी को होगी अगली सुनवाई। जी हां, पंजाब के सीएम चरणजीत सिंह चन्नी के दिए गए बयान पर बिहार यूपी में बवाल मचा हुआ है। इसे लेकर कल मुजफ्फरपुर कोर्ट में पंजाब के सीएम पर परिवाद दायर कराया गया है। सामाजिक कार्यकर्ता तमन्ना हाशमी ने यह परिवाद दायर कराया है। उन्होंने बताया कि कोर्ट ने अगली सुनवाई 24 फरवरी को तय की है। तमन्ना ने बताया कि पंजाब के सीएम ने यूपी बिहार के लोगों के लिए बयान दिया था, जिसमें कहा था कि यूपी बिहार के लोगों को पंजाब में घुसने नहीं देंगे। उनका ये बयान देश की एकता को तोड़ने वाला है। उनके इस बयान से लोगों के बीच भय का माहौल बन गया है। अगली बड़ी खबर, शिक्षक अभ्यर्थियों को दहेज नहीं लेने का देना होगा शपथ पत्र, नियुक्ति पत्र लेने के समय ही देंगे शपथ पत्र। तेईस फरवरी को मिलेगा ज्वाइनिंग लेटर। जी हाँ, प्रारंभिक स्कूलों के चयनित लगभग बयालीस हजार शिक्षक अभ्यर्थियों को एक ही दिन तेईस फरवरी को विभिन्न नियोजन इकाई द्वारा नियुक्ति पत्र दिया जाएगा। नगर निकाय, जिला परिषद सहित प्रखंड नियोजन इकाइयों के अभ्यर्थियों को निर्धारित स्थल पर एक साथ नियुक्ति पत्र दिया जाएगा, जबकि पंचायत नियोजन इकाई के लिए चयनित अभ्यर्थियों को प्रखंड में निर्धारित स्थल पर नियुक्ति पत्र दिया जाएगा। नियुक्ति पत्र लेने वाले अविवाहित शिक्षक अभ्यर्थियों को बिना दहेज शादी का शपथ पत्र देना होगा। शपथ पत्र कार्यपालक दंडाधिकारी के हस्ताक्षर से होगा। अगली बड़ी खबर, बिहार में गाड़ी चलाने के दौरान अगर इस काम में पकड़ाए गए तो गिरफ्तारी के साथ रद्द होगा लाइसेंस, आदेश हुआ जारी। जी हाँ, शराब पीकर गाड़ी चलाते गिरफ्तार होने पर प्राथमिक के साथ साथ ड्राइविंग लाइसेंस भी रद्द किया जाएगा। उत्पाद अधीक्षक संजय कुमार राय ने इस बाबत मुजफ्फरपुर जिले के सभी थानेदारों को पत्र लिखा है। उन्होंने जनवरी माह के बाद ड्रंक एंड ड्राइव केस में गिरफ्तार किए गए लोगों के बारे में जानकारी मांगी थी। जिले के सभी थानों से डाटा एकत्रित करने के बाद लाइसेंस रद्द करने का प्रस्ताव डीटीओ कार्यालय को भेजा जाएगा। फिलहाल ड्रंक एंड ड्राइव केस में जेल भेजे गए आरोपितों के लाइसेंस को रद्द करने का प्रस्ताव पिछले काफी दिनों से उत्पाद विभाग को नहीं भेजा जा रहा था। बड़ी खबर, बिहार के सभी निजी आईटीआई की होगी जांच, मानक नहीं पूरा करने वालों की रद्द होगी मान्यता। जी हाँ, बिहार के ग्यारह सौ बिरासी निजी आईटीआई की जांच होगी। केंद्र सरकार ने इस संबंध में एक फॉर्मेट तैयार किया है, जिसके अनुसार अगले दो माह में जांच प्रक्रिया को पूरा किया जाएगा। इसके लिए अधिकारियों की टीम का गठन किया गया है। केंद्र सरकार के निर्देश पर श्रम संसाधन विभाग ने सभी आईटीआई के माइक्रो स्तर से जांच करने लिया है। जो आईटीआई इस मानक पर खरा नहीं उतरेंगे उसकी संबद्धता समाप्त की जाएगी। बड़ी खबर, 18 और 21 फरवरी को बिहार, झारखंड समेत इन राज्यों के यात्रियों को होगी परेशानी। जी हाँ, शुक्रवार से बिहार, झारखंड, पश्चिम बंगाल समेत कई राज्यों के रेल यात्रियों को परेशानी हो सकती है। खासकर 18 फरवरी से 21 फरवरी के बीच लोगों को दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है। रेलवे ने गुरुवार को दो सौ बत्तीस ट्रेनों को रद्द कर दिया है। आधा दर्जन ट्रेनों का शेड्यूल किया गया है और 23 ट्रेनों को डाइवर्ट कर दिया गया है। बताया गया है कि 6 से 8 घंटे के ब्लॉक की वजह से झारखंड और बिहार के यात्रियों को 18 और 21 फरवरी को दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है। बता दें कि ट्रेनों के सफल संचालन में कई फैक्टर काम करते हैं। ट्रेनों के संचालन पर मौसम का भी अच्छा खासा असर पड़ता है। कई बार घने कोहरे की वजह से भी ट्रेनों का संचालन प्रभावित होता है, यहाँ तक कि ट्रेनों को रद्द भी करना पड़ता है। और अंत की बड़ी खबर, इग्नू ने दिसंबर की सत्रांत परीक्षा की तारीख की जारी, कोरोना के कारण किया गया था स्थगित, अब 4 मार्च से 9 अप्रैल तक किया जाएगा आयोजित। जी हाँ, इंदिरा गांधी राष्ट्रीय मुक्त विश्वविद्यालय की दिसंबर 2021 की सत्रांत परीक्षा दिनांक 6 जनवरी 2021 को जारी अधिसूचना के आलोक में कोरोना महामारी के बढ़ते संक्रमण एवं देश के कई भागों में लगे रात्रिकालीन कर्फ्यू के मद्देनजर स्थगित कर दी गई थी। इग्नू की उक्त परीक्षा दिनांक 4 मार्च से 9 अप्रैल तक आयोजित की जाएगी। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि अधिसूचना के आलोक में परीक्षा के आयोजन से संबंधित अंतिम डेट शीट शीघ्र ही इग्नू की आधिकारिक वेबसाइट पर अपलोड कर दी जाएगी एवं हॉल टिकट भी परीक्षा आरंभ होने से प्रस्तावित तिथि से एक सप्ताह पूर्व अपलोड कर दी जाएगी। आज के लिए आपका सवाल बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं और आपके जिले में ठंड कितनी ज्यादा है, इसका जवाब आप हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएं।